आज मैं आपको तीन ऐसे हैक बताने वाली हूँ जिससे चैलेंज है कि आपकी english इंप्रूव हो जाएगी। फर्स्ट हैक ये है कि अगर आपको english बोलना सीखना है तो आपको english बोलना पड़ेगा। अब बात यह है कि आपको ग्रामर से english नहीं आती है, आपको बोलनी नहीं आती है, तो डोंट वरी अबाउट दैट. आपको बस कहीं से भी english सुननी है और उसे रिपीट करनी है। आप रिपीट करोगे, आप अपने मुंह से जब तक बोलोगे नहीं तब तक आपको english नहीं आएगी। तो सबसे पहले आप बोलना सीखिए। आपकी शुरुआत ऐसी होगी लेकिन आपको बाद में english इतनी अच्छी आने लगेगी कि आप खुद ब खुद आपके मुंह से english निकलेगी। सेकेंड हैक ये है कि जब भी आप कुछ नया सीखें तो उसको लाइफ में दो तीन बार प्रैक्टिकली यूज़ कर लीजिए। अगर आप उसको यूज़ कर लेंगे दो तीन बार, सिर्फ दो तीन बार यूज़ कर लेंगे, ज़िंदगी भर आप वो उसको याद रखेंगे, ज़िंदगी भर तक वो आपको याद रहेगा। एग्जाम्पल कि आपने स्कूल लाइफ में कैन आई ड्रिंक वाटर सीखा होगा कि क्या मैं पानी पी सकता हूँ, ये चीज़ आपको अभी तक याद होगी। वैसे ही आपको बस प्रैक्टिकली यूज़ करना है और आपको वो चीज़ याद रह जाएगी। हैक नंबर थ्री, अगर आप कोई नया सेंटेंस english में सीखते हैं तो उस सेंटेंस के रिलेटेड जो भी सेंटेंस आपसे नए बनते हैं वो बनाने की कोशिश करें। इससे आपकी ब्रेन एफिशिएंसी बढ़ेगी और आपको कुछ नया सीखने में प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे एग्जांपल देख लीजिए, मैं काँप रही हूँ, आई एम शिवरिंग। तो ऐसे टाइप के सेंटेंस और आप सोचिए, काँपने को शिवरिंग बोलते हैं तो जाने को गोइंग बोलते हैं। मैं जा रही हूँ, आई एम गोइंग। मैं लिख रही हूँ, आई एम राइटिंग। मैं बोल रही हूँ, आई एम स्पीकिंग। तो ऐसे आप english को बहुत जल्दी इंप्रूव कर सकते हैं। Hello friends, welcome on GDI Creative Skills and आज हम लोग करने वाले हैं विंटर सीजन्स के डेली यूजेस सेंटेंस। और आज जो वीडियो आप देख रहे हो, आप कभी भी देख रहे हो या कहीं भी देख रहे हो, दिन में हो या रात में, या सो रहे हो या बैठे हो, लेकिन जो भी मैं बोलूँगी आप उसको ज़रूर रिपीट करना। रिपीट करने से आपका ये बेनिफिट होगा कि वो चीज़ आपको याद रह जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। आज ठंड है, it's cold today, it's cold today. आज बर्फ़ जमा देने वाली ठंड है, it's freezing today, it's freezing today. आज बर्फ़ गिर रहा है, it's snowing today, it's snowing today और इट्स स्नो टुडे। आप दोनों में से कोई भी सेंटेंस यूज़ कर सकते हो। आज धुंधला धुंधला है, it's foggy today, it's foggy today. मुझे ठंड लग रही है, I am cold, I am cold. क्या आपको ठंड लग रही है? Are you feeling cold? क्या आपको ठंड नहीं लग रही है? Aren't you feeling cold, aren't you feeling cold? मैं काँप रहा हूँ, I am shivering, I am shivering. मेरी उंगलियां सुन्न हो रही है, my fingers are going numb, my fingers are going numb. अपना स्वेटर पहनो, put on your sweater, put on your sweater. कोई भी चीज़ पहनने के लिए आप बोल सकते हैं पुट ऑन। जैसे example, it's so cold today, put on your sweater, put on your hat, put on your gloves, put on your socks etcetera. मेरे होंठ फट गए हैं, my lips are chapped, my lips are chapped. मेरे स्किन फट रहे हैं, my skin is cracking, my skin is cracking.
मुझे सर्दी हो गई है। I have cold. I have cold. मुझे खांसी हो गई है। I have cough. I have cough. मेरा गला ख़राब हो गया है। I have sore throat. I have sore throat. उसको ठंड लग गई है। He has struck down by cold. He has struck down by cold. मुंह से धुआं निकल रहा है। अब इसको कैसे बोलेंगे? I can see my breath in the air. I can see my breath in the air. चलो धूप सेके। Let's bask in the sun. Let's bask in the sun. गर्म कपड़े पहनो वरना बीमार पड़ जाओगे। Wear warm clothes otherwise you may fall sick. Wear warm clothes otherwise you may fall sick. अपने फटे होठों पर बाम लगाओ। Embalm your chapped lips. Embalm your chapped lips. तुम्हें ठंड लग जाएगी। You will catch cold. You will catch cold. आज अच्छी धूप है। It's sunny today. It's sunny today. मेरी एड़ियाँ फट गई हैं। अब कैसे बोलेंगे english में आप इसको? I have cracked heels. I have cracked heels. टंकी का पानी बर्फ़ जैसा ठंडा है। Water in the tank is icy cold. Water in the tank is icy cold. यहाँ थोड़ा बहुत ठंड है। Here it is little bit cold. Here it is little bit cold. आज बहुत कड़ाके की ठंड है। It's very cold today. It's very cold today. मेरे पैर ठंड से सुन्न थे। My feet were numb from cold. My feet were numb from cold. मुझे रजाई दो। Give me the quilt. Give me the quilt. वहाँ ठंडी कैसी है? How is it cold there? How is it cold there? मैं पूरी ठंडी गर्म पानी से नहाता हूँ। I take bath with warm water throughout the winter. I take bath with warm water throughout the winter. सर्दी में बहुत जल्दी अंधेरा हो जाता है। It gets dark very soon in the winter. It gets dark very soon in the winter. वो ठंड से कांप रहा था। He was shivering from cold. He was shivering from cold. I hope कि आप मेरे साथ सारे सेंटेंस को रिपीट किए होंगे और जितने भी हैक आपको मैं बताई हूँ उसको ज़रूर फॉलो करें। गारंटी है कि आपके अंदर इंप्रूवमेंट आएगी। हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पाइए परफेक्शन और हमें सपोर्ट करते रहिए।